सबे जनला हर्दिक स्वाग अच्छा हमी आज देखी क्लास 10 को मेंसुरेशन चैप्टर इस्टार्ट गर देशो यो चैप्टर मा आमले पर्णो पर्णी टपिक करूछन प्लेन सर्फेस, स्लिंडर यान स्फेर, प्रिज्मा यान प्रियामिट यो टपिक बाट इस्टुडेन हरुलाई चैएं धिरे फर्मुला समझेग ना गयारु परिराको हुँँछा मैले चैएं हरेक टपिक मा फर्मुला समझेग ने टेखनीक हरुशिका हुँँछ आज अको विडियो मा हैमी स्चुरु कर देशो फर्स्ट टपिक प्लेन सर्फेश फ्रम दा चैप्टर मैंसुरेशन मैंसुरेशन को फर्स्ट टपिक छा प्लेन सर्फेश यो प्लेन सर्फेश भना चैएं जसको दुई वटा मात्रे डाइमेंशन चैएं लेंध्र ब्रेथ मात्रे चैएं ब्रेथ मात्रे चैएं त्यस्ते length height मातर ही चाहा इसता surface अरो त्यस्ता object हरो चाही plane surface हो जस्ते circle को कुरा गरे बनी circle is just plane surface जस्ते area triangle है शपपई हमी special triangle को ही कुरा गर शाम सपपई triangle हरो plane surface हो यहसमा length breath अथा length height अथा breath height यहस्ते को दुई वटा dimension को मातर ही कुरा गर शाम cylinder यहरे बनी length breath height चाही 3D object हरो book यहरे बनी चाही book 3D हो length breath height होंच त्यसको यही ठिकने सुनच त्यस्ते book को यह उटा मातरे face यहरे बनी चाही plane surface होंच rectangular होला अथा square होला height चाही plane surface होंच plane surface मनी जसको दुई वटा मातरे dimension आमेले हेर ना सकनी देखना सकने भेला length breath height तीन वटा dimension मातर होंच यही कुने पनी अबजेक्ट को कुने पनी surface को चाहीं दुई वटा मातरे dimension चाही बनी that is plane surface यही त्यो circle पनी होना सक्षा triangle पनी होना सक्षा rectangle square जे पनी तिनी सब पई plane surface होंच आमी यह plane surface topic माच चाहीं especially area of triangle को यही कुरा होंच यही एदी area of triangle को formula हरो यही समझेना सकनो बह बोली S बाट आउनी 99% question सर्च इस सजीले solve होंच जस्तो यही कुने पनी right angle triangle को base को length देया चा height देया चाह भने S अरी area फाइनल कर्षा गिंच अरी area of triangle equals to half BS, base times height जस्तो यह कुने triangle को base को पुरी lane देया चाह रा height देया चाह यही बलापनी half BS लगाए रहा half base times height लगाए रहे area फाइनल कर्षा इस माच चस्तो कुने triangle एस तो चाह बने इसको height चाहीं बाइड अपनी होना सक्छा ही height बना चाहीं जस्तो यह बाट यहान लगे बने यह पनी height होन चाहीं यह को length रह यह को length देया चाह बने यह triangle को area यह आउंच 1 upon 2 B times h यह स्ता question सर्व एक्षिन मा हमी practice गरने चाह ला त्यस्तो यह triangle चे आईसोशलीस चाह बने मतलाब यह दी दुईवटा side औरो equal length का चाह बने त्यो side ला हमें A ले रिप्रेजेन गर्शाम सपोज रा अरको unequal side चाह बिले रिप्रेजेन गर्शाम रा त्यस्तो ट्रेंगल को चाहीं एरिया B upon 4 square root 4 B square minus A square S हरी find out गरना सक्केंचा त्यस्तो यह दी triangle साहीं equilateral सा बने तिन वोटाई side हरो equal in length सा बने त्यसको यह एरिया S हरी find out गरना सक्केंचा square root 3 upon 4 A square A square A represent length of side त्यस्तो यह दी दुई वोटा side हरो को length दियो रा included angle दियो यह दी C रा B को length दियो रा S को angle A को measurement दियो बने एसरी पनी area find out गरना सक्केंचा त्यस्तो यह last माचा सबबंदा important formula यह topic को लागी यह दी triangle A B C चा बने angle A को opposite side lie small A ले रिप्रिजान गरचा त्यस्तो यह angle B को opposite side lie small B ले angle C को opposite side lie small C ले रिप्रिजान गरचा त्यस्तो पची semi perimeter बन्छा नी A plus B plus C सबब्पई length लाइज जोडे बने त्योचें perimeter बन्छा divide by 2 करे बने त्योचें semi perimeter बन्छा रा यह triangle को area शरी भाइंदार गरना सक्केंचा square root S times S minus A times S minus B times S minus C यो formula लाइग बन्छा Hurons formula रा S मा S represents semi perimeter of this triangle perimeter बना चे length of boundary बन्छा A plus B plus C perimeter A plus B plus C upon 2 बना चे semi perimeter बन्छा रात्यस्मा पनी isosilist triangle को area जहिखनी formula equilateral triangle को area जहिखनी formula isosilist triangle को area जहिखनी formula बिसेस करी सम्जुनो पर जा isosilist triangle को area जहिखनी formula B upon A 4B square minus A square इसमा A represent length of equal side जहिखनी तेसपची B represent unequal side जहिखनी equilateral triangle को formula इसके length triangle को formula इसके length triangle बन्छा इसके length triangle बन्छा none of this sides are equal in length बन्छा इसके length triangle बन्छा अब इस बाटा हमीं के equations अरु solve गोर्षम लाँ फस्स्ट वान कोईशन सा find the area of the triangle बन्छा X, Y, Z एउटा triangle देखोचा तीन वटा side को length देखोचा unequal length बन्छा इसके length triangle वो इसको area find out गरनु परनी छा तेसवा हमीं हीरोंस formula लगाँशा square root S times S-A, S-B, S-C अब इसमा X, Y, Z बाटेक्स अरु देया छा बने small x, small y, small z ले represent गरे पने हुन दिवाई याथवा A, B, C, J भने पने फरोग फर्बे ना, तरो S मा क्यो हुनु परो पहला semi perimeter जिखनु परो semi perimeter भना चाएं क्यो भने सब पई side को length लाई सम गरने divided by 2 गरने 25 plus 24 plus 7 divided by 2 आउचा 28 अब आहमीं फर्मुला लगाँशा S times S-A A भने रा 25 लाई सपोज गर्याचू तरो B भने रा 24 लाई सपोज गर्याचू रा C भने रा 7 लाई सपोज गर्याचू 28 times 28 minus 25 3 आउचा 28 minus 24 28 minus 7 आउचा S ला S ला S ला S ला times गरने square root 84 cm2 This is our answer लग तरो question number 2 The triangular field with length of sides is given below, find the area of the field S बने राई सपोज गर्याच S बने राई सपोज गर्याच S को एरिया फार्मुला लगाँने पर्याच त्यों बंदा पहले Semi-Perimeter जिखना पर्याच U plus U plus U divided by 2 S को भीखलू आउँच सपोज पर्मुला लगाँच S times S minus C S minus B S minus C यो क्वेशन चें आफी गर्नो शई र एंसर कमेंट बक्स मा लेखनो अला Question number 3 The perimeter and the length of two Sides of a triangle are given below Find the area of the triangle बंच Perimeter द्याच 36 cm र द्वीवटा side को लेंद देखोच 8 cm र 12 cm हैमिला चैं perimeter देखोच बने हैमिला चाहिन चैंच Semi-Perimeter र संसंगे अरको side को लेंद पने चाहिन चा आमिला perimeter correlation बाट अरको side को लेंद फाइंड आउट गरचां पहिला perimeter equals to 3 side को लेंद होंच A plus B plus C महिला S माँचाई side को लेंद लाइचाई A, B, C भने र सपोज गर्याचो perimeter लाए P रेप्रेजन करी राकोचो perimeter equals to A plus B plus C C होनी बहो के रहा A, B को बहलो replace गर्दा C को बहलो आउचा 16 अब सेमी perimeter perimeter 36 थे बनी semi perimeter divided by 2 होंचा 18 अनी area of triangle को फर्मुला लगाऊंचा square root S times S minus A S minus B S minus C तेस बाच 18 minus 8 बना 10 होंचा 18 minus 12 बना 6 होंचा 18 minus 16 बना 2 होंचा square root जिक्योंच 46 26 point something आउचा अथवा एशारी simplify गरे बने होंचा यह हमरो final answer question number 4 the area of an equilateral triangle is given below find its length of side area दियाचा equilateral triangle area देखो छा हमले चाइँ A तेसको side-lay represent गर्षा बनेरा सपोज गर्षाम square root 3 आपनको A square and area of triangle चाइँ देखो छा 729 times square root 3 equals to square root 3 a square square root 3 चाइँ गाइब होंचा विच्छामे एकोईल साइन शाइन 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 numerator रा numerator का common factor सेम factor अरु cancel out होंचा नहीं अने यह 4 चाइँ एता cross multiplication होना जाँ A square equals to S अने A equals to square root perimeter जेखनाला length of side चाइए length of side चाइए area वाट find out करचां पहला formula लगोंचां area equals to square root 3 आपन 4 A square area को भ्यालू देखाई चा यो A जेट चाइए 16 times 4 equals to A square होनचा अने A equals to square root 16 times 4 होनचा अथवा 16 times 4 वाना चाइ 64 हो ते वाना 8 को square value of A चाइए A टाउँ चाइए perimeter of an equilateral triangle चाइ 3A अथवा A plus A plus A पन गरना सागिन चाइए perimeter वाना length of boundary हो answer question number 6 if the length of the sum of three sides of the equilateral triangle is 18 cm find the area of the triangle भनचा यस माँ चाइए equilateral triangle का 3 sides हरुको length sum 18 cm देखाँ perimeter चाइए area find out गरना परने चा equilateral triangle अब मेले side like A ले रिप्रेजेंट करशो भने perimeter equals to 18 सप़ई side हरू equal in length होंच यह उटा यह बह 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 बने 3A इकाइए value of A is 18 divided by 36 सब्सक्राइए equilateral triangle को एरिया जिकनी formula square root 3 upon 4 times A square square root 3 upon 4 times 6 square 6 square बने 36 4 9 जा 36 9 times square root 3 cm square this is required area of an equilateral triangle question number 7 the area of an isosilis triangular land whose base side length 10 meter is 60 meter square find the measurement of remaining sides यह उटा isosilis triangular length हरे मतलब 2 यवटा side हरू equal length काशान यह उटा जै unequal length तेसपची base side बने चाए unequal side को length 10 meter रा त्यों triangular length को area 60 meter square बन्चा तेसपची remaining side को length find out गर्नुस बन्चा unequal side को length b बने डा सपोज़ गर रहाचा equal side को length a बने डा सपोज़ गर रहाचा b अपन को ko a square minus b square तेसपची ब्यालो replace गर्षां 60 equals to 10 अपन 4 square root ko a square minus b ko square 10 ko square चाहे 100 होंचा यह यह 0 यह 0 गाइब बने यांचा 460 24 होंचा यह term as it is squaring on both side गर्षां तेसपची 24 ko square चाहे यह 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 4a square minus 100 होंचा यह like term arrange गरे भने यह 676 equals to ko a square होंचा को ले divide गरे भने आउचा याने रा 169 equals to a square तेसपची यह 13 ko square हो value of a साहे 13 meter आउचा तेसपची बहे रिमेनिंग साइट सार को लेंग साहे काती रहिछा 13 meter रा 13 meter रहिछा दिस आवर रहिएंचा ला question number 8 the sides of a triangular field are in the ratio 5 is to 6 is to 7 if its perimeter is 1800 meter what is the area of that field बन्चा यह टा triangular field का side रहिगो length को ratio देखो चा यह परिमेटर देखो चा area find out गरना परने चा आमी पहिला length of sides find out बन्चा common ratio x बन्चा तेसपची length of side रहिगो कस्ता बन्चा 5x 6x रह 7x बन्चा perimeter देखो चा बने पची sum of length of sides बन्चा equals to 1800 meter 5x plus 6x plus 7x equals to 1800 x equals to 1800 divided by 1800 आम्चा तेसप़ बन्चा side को length 5 times 100 500, 6 times 100 600, 7 times 100 700 meter होंदो रहिछा अब हमी semi perimeter find out गर्छाम s equals to a plus b plus c अपन्चा 900 meter तेसपची scale in triangle को चाहिए area find out गरनी फर्मुला heroine's फर्मुला square root s times s minus a, s minus b, s minus c s times 900 minus 500 900 minus 600 900 minus 700 900 times 400 300, 200 यानिर मुहले चाहिए without using calculator solve गरहा चाहिए 900 बना 30 कुई स्क्वार 30 बायर इसक्यू 400 बना चाहिए 20 कुई स्क्वार 20 बायर इसक्यू 60,000 हो, 60,000 बना चाहिए 10,000 times 6 हो 10,000 बाट 100 बायर इसक्यू 6 बित्र हो, हमले याथ ते के लेगे यो चाहिए triangular field को area उन्जा ला, question no.9 एन umbrella is made by stitching 10 triangular pieces of 2 different colors, each piece measuring 15 cm, 41 cm and 28 cm how much cloth is required for an umbrella, if the cost of 1 cm square is 0.5 5 आरेंस, find the total cost of cloth बाचा, यो चाहिए एक्जाम मा यो topic बाटा एकदम repeated question हो, most important question हो एदे long question आया बने, प्राइसरी ने question सोधिरा को हो यो question मा के बन्छा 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 तेत्ती एरिया को कबड़ा चाहिन चाहिन लाई योटा यांसर तेव भाई आन्छा, अनि 1 cm लाई 0.5 रूपीज लागशा बन्छा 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 तेसला यो पहिशाले टाइम्स गरना बिद्देके सेमी पेरिमीटर, योटा पीज को सेमी पेरिमीटर चाहिन 42 cm राऊचा अब आमी योटा पीज को एरिया फाइंड आउट गर्छाम S, S-A, S-B, S-C, 42 x 42-15 चाहिए 27, यो 1 होंचा, टाइम्स यो चाहिए 14 अब योटाइम्स अप्पईको टाइमस गर्णा, स्क्वाईर उर तेती हाने काची यहन सराऊँ चाह है 126 cm2 यो योटतापी सको एरिया हो तेयाच लिएको त्योको जोटापी चाहिए 10 वटापी सको एरियाचा 1 cm² एरी आको कब़डा लाइचे 0.5 रुपीज परचा भाने हम लाइचे टोटल कस्ट कती लाइचा त्यो कब़डा अको बन्च 1 cm² लाइचे 0.5 लाइचा भाने 1260 लाइचा बड़ी लाइचा टामस गर्शा 0.5 तामस 1260 630 आँशा 630 परचाचे लागदा रचा सेंटिमीटर रेस्पेक्टिबली फाइनि इर्स एरिया एन पेरिमिटर अप रुम्बस मान्छा। रुम्बस का दुय वाटा डाइगोनाल आफ देको छे। डाइगोनाल बना चे। युटा वर्टेक्स भाटा पॉजित वर्टेक्स मा जोडनी लाइन लाइगोनाल यहां मिलाई यो rhombus को चाई इंग पेरिमिटर रा एरिया फैद आट गननू पर निच्छ एसमा rhombus मुनहाज है त्यसतो युटा क्वाडरी लाटरल हो जजस्त काच चाई सपपई साइड को लेंध सेम होंच रा, इस स्क्वाइर मा पनी सपपई साइड को लेंध इक्वेल उन्चा, संसंगाई, भर्टेक्स येंगल हरू 90 डिगरी उन्चा तरा, रोमबस को केस मा सपपई साइड को लेंध चाहिं सेम होंचा, तरा रोमबस को एस्थो डिफ्रेंच होंचा तरह एरिया जिखने येदि डाइगोनल्स दियो बने दोईटे को एरिया जिखने फर्मुला चाहिए सेम होंचा डाइगोनल्स को लेंध दियो बने एरिया जिखने फर्मुला 1 upon 2 d1 times d2 होंचा 1 upon 2 d1 माना चाहिए 12 times 16 2, 8, 16 2, 8, 96 cm2 यो रोमबस को एरिया हो अब परियमिटर जिखने फर्मुला चाहिए 4a हो a रिप्रेजेंट लेंध अब साइट तरह एसमा चाहिए लेंध अब साइट देखो चाहिए ना बने हमी यो फर्मुला लगाऊनू पर ने होंचा 2 times square root d1 square plus d2 square 2 times square root 2 bel square plus 16 square 2 bel square is 144, 16 square is 256 144 plus 256 गरे बने 400 होंचा अब नेक्स्ट विडियमा चिलिंडर एंड स्फिर इस्ट गर्निचो ओके थैंक्स बर्वाजी